नमस्कार दोस्तों, चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों आज का हमारा जो टॉपिक है वो रहेगा वॉल्यूम ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन। इससे पहले हमने बात की थी बायो अवेलेबिलिटी पे। दोस्तों हम पढ़ रहे हैं Pharmacokinetics. Pharmacokinetics का मतलब ही है ADME, that is absorption, distribution, metabolism and excretion. Absorption की बात हमने पहले कर ली थी बायो अवेलेबिलिटी में, which is related to absorption. अब बात करते हैं डिस्ट्रीब्यूशन की। दोस्तों डिस्ट्रीब्यूशन जो है ड्रग का एब्जॉर्प्शन के बाद जब ड्रग रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन से जो है सिस्टमिक सर्कुलेशन को रीच करती है, यानी कि एब्जॉर्प्शन जब ड्रग का हो जाता है तो उसके बाद जो है ड्रग डिस्ट्रीब्यूट होती है, जिसको कि हम वॉल्यूम ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन के थ्रू समझते हैं। तो दोस्तों वॉल्यूम ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन जैसा कि आपके सामने लिखा हुआ है, वी डी जो है इस तरह से इसको डिनोट किया जाता है और इसका जो फॉर्मूला रहता है, इसकी जो कैलकुलेशन रहती है वो इस तरह से रहते हैं, that is volume of distribution is equal to amount of drug administered in body divided by plasma drug concentration. इसको अगर हम एग्जाम्पल के थ्रू समझें तो आपके सामने एक जो है स्ट्रक्चर मैंने ड्रॉ किया है। इसको हम ह्यूमन बॉडी अगर मान लें, सपोज कर लें, और टोटली हम जो है यहाँ पर ये समझ लें कि ह्यूमन बॉडी है और इसमें फाइव लीटर जो है ये ब्लड है और हमने हंड्रेड एम जी ड्रग जो है बाहर से जो है हमने बॉडी में एडमिनिस्टर की। उसके बाद जो है अब हमें पता करना है कि प्लाज्मा ड्रग कंसंट्रेशन कितनी है, तो वो हमारे इस तरह से जो है निकल के आ जाएगी, that is hundred M G drug हमने एडमिनिस्टर की, फाइव लीटर्स ब्लड में जो है हंड्रेड एम जी ड्रग गई, तो प्लाज्मा ड्रग कंसंट्रेशन यहाँ पर ट्वेंटी मिलीग्राम पर लीटर हमारे पास आ गई। तो अगर हम इन वैल्यूज़ को इस फॉर्मूला में पुट करें वॉल्यूम ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन के फॉर्मूला में, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि hundred M G divided by twenty M G per litre, plasma drug concentration twenty M G per litre और hundred M G amount of drug administered, तो फाइव लीटर हमारे पास यहाँ पर वॉल्यूम ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन निकल के आ जाता है। लेकिन दोस्तों एक्चुअल में अगर प्रैक्टिकली अगर हम देखें तो इस तरह से जो है वॉल्यूम ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन हमारे पास इस तरह की वैल्यूज़ नहीं आती। प्रैक्टिकली जो है अगर हमने हंड्रेड एम जी ड्रग जो है दी है किसी भी रूट से जो है अगर हमने ड्रग हंड्रेड एम जी एडमिनिस्टर की है बॉडी में, तो प्लाज्मा ड्रग कंसंट्रेशन कभी भी जो है अमाउंट ऑफ ड्रग एडमिनिस्टर्ड के इक्वल नहीं आती, हमारे पास वो हमेशा ही कम आएगी। एग्जाम्पल के लिए बात करते हैं, अगर हमने ओरल रूट से दी है तो कुछ फैक्टर वहाँ पे बायो अवेलेबिलिटी का भी काम करेगा, क्योंकि हंड्रेड एम जी ड्रग को ओरल, ओरल रूट से एडमिनिस्टर करने के बाद जब ड्रग एब्जॉर्ब होगी तो एब्जॉर्प्शन में कुछ लॉस ड्रग का होगा, टोटली कुछ पूरी की पूरी ड्रग जो है एब्जॉर्ब नहीं होगी, और साथ में उसका कुछ फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म भी होगा, जैसा कि हमने बायो अवेलेबिलिटी में बात की थी, और जो है कुछ ही ड्रग हमारे पास बायो अवेलेबल बचती है और वो अमाउंट जो है amount of drug administered in body के इक्वल नहीं होता। और अगर हम बात आईवी रूट की भी करें, अगर हमने आईवी रूट से 100 एम जी ड्रग जो है इंट्रावेनस रूट से बॉडी में एडमिनिस्टर की है और फिर हम अगर प्लाज्मा ड्रग कंसंट्रेशन चेक करें तो भी जो है वो कभी भी जो है अमाउंट ऑफ ड्रग एडमिनिस्टर के इक्वल नहीं आती, वो हमेशा ही थोड़ी कम आएगी। एग्जाम्पल के लिए अगर हमने 100 एम जी आईवी रूट से दी है तो प्लाज्मा ड्रग कंसंट्रेशन हमारे पास 80 एम जी यहाँ पर आ जाएगी। दोस्तों ऐसा होता क्यों है? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जब हम हम बॉडी में जो है ड्रग एडमिनिस्टर करते हैं, अगर आईवी रूट की बात करें तो ब्लड जो है एक जगह तो नहीं है कि एक जगह ठहर गया है, ब्लड तो पूरी बॉडी में जो है फ्लो कर रहा है एक पर्टिकुलर स्पीड से। तो जब ड्रग जो है ब्लड में है और ब्लड फ्लो कर रहा है तो ड्रग भी जो है ब्लड के साथ फ्लो करेगी और वो डिफरेंट ऑर्गन्स में जो है जाती है और ये ऑर्गन्स क्या करते हैं, उस ड्रग को एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं। हमारी बॉडी के जो ऑर्गन हैं सिस्टेमिक सर्कुलेशन में जब ड्रग पहुंचती है और ड्रग जो है ब्लड के साथ फ्लो करती है तो वहाँ पर जो है ऑर्गन्स के द्वारा ड्रग को एक्सट्रैक्ट कर लिया जाता है। हम आगे क्लियरेंस की बात करेंगे, वहाँ पर एक वर्ड आता है एक्सट्रैक्शन रेशियो। ऑर्गन क्लियरेंस में जो है एक्सट्रैक्शन रेशियो का वर्ड आता है, तो ये वहीं से वर्ड आया है एक्सट्रैक्शन। ऑर्गन्स जो है ड्रग की एक्सट्रैक्शन कर लेते हैं, जिससे कि प्लाज्मा में जो ड्रग का अमाउंट है वो जो है वहाँ पर कम हो जाता है। Amount of drug administered in body से जो है वो अमाउंट कम हो जाता है। इस तरह से जो है प्रैक्टिकली हमारे पास वॉल्यूम ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन निकल के आता है। अब देखिए प्रैक्टिकली जब हम इसको निकालेंगे तो हम देखेंगे कि 100 M G divided by eighty M G, eighty M G in five litre, यहाँ पर 60 एम जी पर लीटर हमारे पास प्लाज्मा ड्रग कंसंट्रेशन आ गई। ये मैं दूसरे एग्जाम्पल की बात कर रहा हूँ, जब हम एक्चुअली चेक करते हैं वॉल्यूम ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन को 100 एम जी ड्रग एडमिनिस्टर्ड करते हैं, लेकिन प्लाज्मा ड्रग कंसंट्रेशन जब हम चेक करते हैं तो आती है 16 एम जी पर लीटर। और जब हम वॉल्यूम ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन के फॉर्मूला में इनको फिट करते हैं और डिवाइड करते हैं तो हमारे पास वॉल्यूम ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन निकल के आता है 6.25 लीटर्स। आप देख रहे होंगे क्लियरली कि ये 6.25 लीटर जो है वॉल्यूम ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन ज़्यादा है। दोस्तों अब बात कर लेते हैं कि वॉल्यूम ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन जो है अगर हमारा ज़्यादा होगा, इट मीन्स कि जो प्लाज्मा ड्रग कंसंट्रेशन है, जो प्लाज्मा ड्रग कंसंट्रेशन है वो हमारे लेस है। आप खुद ही देखिए कि अगर अमाउंट ऑफ ड्रग एडमिनिस्टर्ड अगर 200 है और प्लाज्मा ड्रग कंसंट्रेशन हमारे पास जो है 200 mg है, प्लाज्मा ड्रग कंसंट्रेशन हमारे पास आ रही है 10 mg पर लीटर, तो यहाँ पर नेचुरली ही volume of distribution 20 litres आएगा। लेकिन अगर हमारे पास प्लाज्मा ड्रग कंसंट्रेशन यहाँ पे 100 mg पर लीटर आ जाती है तो हमारे पास volume of distribution 2 litres निकल के आएगा। तो इससे क्लियरली पता लगता है कि जितनी जो है ड्रग प्लाज्मा ड्रग कंसंट्रेशन कम होगी उतना ही वॉल्यूम ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन किसी भी ड्रग का जो है ज़्यादा होगा। अब दोस्तों बात करते हैं कि किसी किसी ड्रग का वॉल्यूम ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन कम आता है, किसी का ज़्यादा आता है। रीज़न इसके पीछे यही है कि सिस्टेमिक सर्कुलेशन में जो है अगर कोई ड्रग सिस्टेमिक सर्कुलेशन में ही फ्लो कर रही है और ऑर्गन में या जिसको हम कहते हैं एक्स्ट्रा वस्कुलर टिश्यूज़ में जो है ड्रग अगर नहीं जा रही है तो उस उस ड्रग का वॉल्यूम ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन नेचुरली ही कम आएगा। अब बात करते हैं कि ऐसा होता क्यों है। दोस्तों, इसका सबसे बड़ा कारण होता है protein plasma binding, sorry plasma protein binding, P यानी प्लाज्मा प्रोटीन बाइंडिंग। जैसा कि हमें पता है कि हमारे जो ब्लड है इसमें डिफरेंट प्लाज्मा प्रोटीन्स रहते हैं, जैसे कि albumin, alpha one glycoprotein, globulins हो गए। इस तरह से जो है प्लाज्मा प्रोटीन हमारे पास रहते हैं और उन प्लाज्मा प्रोटीन्स में डिफरेंट ड्रग्स जो है बाइंड करती हैं। वहीं कुछ ड्रग्स ऐसी होती हैं जो कि टाइटली बाइंड करते हैं, जैसे एग्जांपल के लिए वारफारिन और सल्फोनामाइड एल्बुमिन के साथ जो है बिल्कुल टाइटली बाइंड करती हैं और इसी वजह से उनका जो वॉल्यूम ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन है वो बहुत ही ज़्यादा कम होता है, क्योंकि वो सिस्टेमिक सर्कुलेशन में ही फ्लो, सिस्टेमिक सर्कुलेशन में ब्लड के साथ जो है फ्लो करती रहती हैं और एक्स्ट्रा वैस्कुलर टिश्यूज़ में नहीं जाती। तो इसलिए हमें उनकी जो है डोज लार्जर डोज में उनको एडमिनिस्टर करना पड़ता है बॉडी में, क्योंकि अगर कम डोज देंगे तो वो ब्लड में ही सर्कुलेट करती रहेंगी और साइट ऑफ एक्शन में जो है नहीं जाएंगी, जिस वजह से फार्माकोलॉजिकल रिस्पॉन्स हमें जो है यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा। वहीं अगर कुछ ड्रग्स ऐसी हैं जिनका कि वॉल्यूम ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन बहुत ज़्यादा है, फॉर एग्जांपल क्लोरोक्विन, क्लोरोक्विन जो कि एक एंटी मलेरियल ड्रग है, इनका जो वॉल्यूम ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन है वो नियर अबाउट है मोर देन थर्टीन हंड्रेड लीटर्स, तेरह सौ लीटर से भी ज़्यादा जो है क्लोरोक्विन एंटी मलेरियल ड्रग है, इसका वॉल्यूम ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन रहता है। तो यहाँ पर जो है इस ड्रग का बहुत ज़्यादा वॉल्यूम ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन है, क्योंकि ये जब हम बॉडी में इसको एडमिनिस्टर करते हैं तो यहाँ पर अगर हम थाउजेंड मॉलिक्यूल्स एडमिनिस्टर कर रहे हैं तो उसमें से नाइन हंड्रेड मॉलिक्यूल्स एकदम से जो है लीवर में चले जाते हैं, सिस्टेमिक सर्कुलेशन में से लीवर में जो है नाइन हंड्रेड मॉलिक्यूल्स चले जाते हैं। तो इसलिए इसका जो वॉल्यूम ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन है वो बहुत ही ज़्यादा रहता है। तो दोस्तों ये थी बात वॉल्यूम ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन की। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें। अ, मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक में, जानेंगे कि बायोअवेलेबिलिटी को कैलकुलेट कैसे करते हैं, फ्रैक्शनल बायोअवेलेबिलिटी क्या है और परसेंट बायोअवेलेबिलिटी क्या है, इसके बारे में जानेंगे। बने रहिए चैनल के साथ, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए। थैंक यू सो मच दोस्तों।